Namaskar दोस्तों, मैं Rajesh Bhargava स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने educational channel Entranciology पर। दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस वीडियो का जो हमारा टॉपिक है वो है मेंसुरेशन फॉर क्लास सिक्स का Lecture-1, यानी कि क्षेत्रमिति जो कक्षा छः के लिए है उसका Lecture-1 है ये। और हमेशा की तरह वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक बार फिर से बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए और साथ ही साथ bell icon को भी प्रेस कर दीजिए। फ्री स्टडी मटेरियल के लिए आप हमारी website Entranciology.com पर भी विजिट कर सकते हैं। आप हमसे हमारे सोशल मीडिया पेजेस के थ्रू भी जुड़ सकते हैं, जिसका एड्रेस जो है वो स्क्रीन पर दिया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा video mensuration for class six के लिए जो Lecture-1 है। तो दोस्तों, यहाँ पे अगर मैं मेंसुरेशन की बात करूँ तो हिंदी में इसे बोलते हैं क्षेत्रमिति, ठीक है। मेंसुरेशन की अगर मैं बात करता हूँ तो इसको हिंदी बोलते हैं क्षेत्रमिति। और ये मैथ मैथमेटिक्स की एक ब्रांच है, ठीक है, जो मापन यानी कि मेजरमेंट से संबंधित होती है, मेजरमेंट से रिलेटेड है। यानी कि अगर मैं इसको शॉर्ट में आपको बताऊं तो जियोमेट्रिकल जो फिगर होती हैं, जैसे कि आ, मैं आपको टॉपिक वाइज हर चीज़ मेंसुरेशन में आ, जो है लेकर चलूँगा क्लास सिक्स के लिए, जो भी सिलेबस है उसका। कि अभी मैं शॉर्ट में बताता हूँ कि ये ट्राइंगल होता है, ये एक रेक्टेंगल है, ठीक है। और इस तरह की बहुत सारी जो जियोमेट्रिकल फिगर्स होती हैं उनका जो मेज़रमेंट होता है, चाहे वो पेरीमीटर हो चाहे वो क्षेत्रफल हो, आगे सारे टॉपिक मैं वन बाई वन क्लियर करूंगा, ठीक है। इसमें क्षेत्र मेंसुरेशन के हमारे जो सीरीज़ है इस पर क्लास सिक्स के लिए, ठीक है। तो इसमें क्या है कि मेज़रमेंट, अब वो मेज़रमेंट पेरीमीटर का हो सकता है, मेज़रमेंट एरिया का हो सकता है, मेज़रमेंट वॉल्यूम हो सकता है, ठीक है। तो मेज़रमेंट हम जो जियोमेट्रिकल फिगर्स होती हैं उनका मेज़रमेंट किसी भी तरह का हो सकता है। तो उससे रिलेटेड जो मैथमेटिक्स की जो ब्रांच होती है वो उसे हम कहते हैं मेंसुरेशन, यानी कि क्षेत्रमिति, ठीक है। तो अभी हम जो मेंसुरेशन में अभी हम बात करने वाले हैं, हम ये बात करेंगे कि मेंसुरेशन में कोई भी, जैसे पेरीमीटर की अभी हम बात करते हैं, ठीक है। मापन से अगर मैं आपको बताना चाहूँ यहाँ पे, तो पेरीमीटर की सबसे पहले आप बात करते हैं कि पेरीमीटर होता क्या है, ठीक है। जियोमेट्रिकल जो फिगर होती है दोस्तों, वो कुछ ऐसी फिगर होती हैं कि एक प्लेन है सपोज कीजिए, और उस प्लेन पे हमने कुछ बाउंड्रीज बना दी है इस तरह की, ठीक है। या ये एक लैंड एरिया है और इस पे हमने ऐसे एक बाउंड्री बना दी है, ठीक है, लाइनों से, और इनको जो है बंद कर दिया है, ठीक है, यहाँ से इस तरह से इन प्लेन्स को हमने टुकड़ों को बंद कर दिया है, ठीक है। तो अब क्या है कि ये जितना भी एरिया बाउंड हुआ है बाहर से, यानी कि इसकी अगर इनका इसका बॉर्डर हम यहाँ से देखें तो ये जो बॉर्डर की जो पूरी लेंथ होगी इतने की, ये यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, इसको कहते हैं हम पेरीमीटर, ठीक है। अब वो पेरीमीटर डिपेंड करती है कि इन बाउंड्रीज की पूरी जो है अलग अलग बाउंड्री लाइंस की जो लेंथ है वो कितनी है। सपोज कीजिए ये सिक्स मीटर है और ये सिक्स मीटर है, ठीक है, ये आपका जो है सेवन मीटर है और ये भी सेवन मीटर है, ठीक है। तो अभी इसकी जब हम पेरीमीटर की बात करते हैं तो इस वाले प्लेन की जो पेरीमीटर होगा वो इसको हम ऐड करेंगे, इस लाइन को, इस लाइन की लेंथ को ऐड करेंगे, इस लाइन की लेंथ को जो है ऐड करेंगे, इस लाइन की लेंथ को ऐड करेंगे, तो हमारा पेरीमीटर हमें मिल जाएगा। तो हम पेरीमीटर को अगर हम ऐड करें तो पहले हम इसको ऐड करते हैं सेवन, सेवन के बाद फिर है सिक्स, ठीक है, फिर सिक्स के बाद फिर से सेवन है, ठीक है, फिर उसके बाद फिर सिक्स है, तो ये यहाँ पे कितना हो गया, सात और छः तेरह, तेरह और सात बीस हो गए, बीस और छः छब्बीस, ठीक है, छब्बीस मीटर जो है इसकी जो बाउंड्री लाइन है वो पूरी पेरीमीटर कितनी है, छब्बीस मीटर, ठीक है। और इसी तरह से हम जो है पेरीमीटर इनका भी फाइंड कर सकते हैं, राइट। तो डिफरेंट डिफरेंट जो फिगर्स होती है, मतलब कि अलग अलग जो फिगर्स होती हैं उनके पेरीमीटर, अभी मैं नेक्स्ट स्लाइड पे चलता हूँ इसको और ज़्यादा क्लियर करने के लिए मेंसुरेशन में। देखिए फिर जो आ, कोई भी फिगर है वो एनक्लोज्ड है, ठीक है, कुछ बाउंड्री लाइन्स है यहाँ पे, एक बार मैं और एग्जाम्पल दे देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि ये एक बहुत बड़ा कोई लैंड एरिया है, ठीक है, हमें कहाँ कहाँ पेरीमीटर की जरूरत पड़ती है मैं अब आपको ये बता देता हूँ कि एक लैंड एरिया है और आपने ये प्लॉट खरीदा है यहाँ पे, ठीक है। तो आपके जो प्लॉट की जो लंबाई होगी, ठीक है, ये जो लंबाई है आपके प्लॉट की ये कुछ दी गई है आपको दस मीटर, ठीक है। उसके बाद आपको जो उसकी चौड़ाई दी गई है यानी कि ब्रेड दी गई है वो गई दी गई है पाँच मीटर, ठीक है। तो आप आपके जो प्लॉट, अब आपको प्लॉट उस बड़े भूभाग से यानी कि लैंड एरिया से आपको अपना प्लॉट कटवाना है यहाँ पे, तो उसकी लंबाई आप कितनी नापेंगे, ये दस मीटर फिर पाँच मीटर, ठीक है। तो इस तरह से जो कुल लंबाई जो होगी उसकी, मतलब कि कहने का मतलब ये आमने सामने की जो लंबाई, रेक्टेंगुलर प्लॉट है आपका ये, तो 10 मीटर सामने की होगी और 5 मीटर इसके सामने की होगी, ठीक है। यानी कि आपकी लंबाई जो है वो 10 मीटर है और चौड़ाई जो है 5 मीटर है, ठीक है। तो इस तरह से आपकी लंबाई जो मान लीजिए आप इस प्लॉट के सा, सामने जो आपको फेंसिंग करवानी है, ठीक है, कुछ मान लीजिए कुछ वायरिंग करवानी है, तो आप ये देखेंगे पहले कि कितने मीटर का वायर आपको चाहिए होगा, ठीक है, कितने मीटर का वायर आपको चाहिए, या आपको कुछ पट्टी लगवानी है, ठीक है, या फिर कोई लोहे की आपको कुछ पाइप वगैरह लगवाना है इसके चारों ओर, ठीक है। तो आपको जो पाइप की लंबाई या आपको तारों की जो लंबाई हो पता होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसकी जो कुल लंबाई कैसे निकालेंगे, पाँच metre plus दस मीटर प्लस दस मीटर प्लस पाँच मीटर, ठीक है। तो इस तरह से जो कुल लंबाई जाती है पाँच दस पंद्रह, पंद्रह दस पच्चीस, पच्चीस और ये तीस मीटर आ गया, ठीक है। लेकिन इसको एक फॉर्मूले से भी आगे जब मैं और मेंसुरेशन में आगे बढ़ते चले जाएंगे तो हम लोग और इसके बारे में स्टडी करेंगे कि हम डिफरेंट डिफरेंट फिगर्स का जो पेरीमीटर है, चाहे वो आपका ट्राइंगल हो, चाहे वो आपका रेक्टेंगल हो, चाहे वो आपका स्क्वायर हो, उनकी पेरीमीटर्स जो है हम किस तरह से फॉर्मूले से निकाल सकते हैं। अभी सिंपली मैं आपको जो है पेरीमीटर की जो एप्लीकेशंस होती हैं कि हमें कहाँ कहाँ पेरीमीटर को जो है यूज़ करना होता है, कहाँ कहाँ हम पेरीमीटर को जो है एप्लीकेबल है, कहाँ कहाँ हम इसको कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड पे मैं आपको एक यहाँ पे जो है ट्राइंगल बना के दिखाता हूँ, चलिए, ठीक है। अभी मैं one by one topic solve करेंगे, बट मैं एग्जाम्पल के लिए आपको बताता हूँ। और इस ट्राइंगल का नाम है ए बी सी, ठीक है। इसकी लंबाई जो आपको दे रखी है वो पाँच मीटर दे रखी है, इसकी लंबाई छः मीटर दे रखी है, ठीक है, इसकी भी पाँच मीटर दे रखी है, ठीक है। अब कह रहा है कि इसकी जो पेरीमीटर है वो बताओ कितनी है, ठीक है। तो पेरीमीटर आप देख सकते हैं इसमें पाँच ए बी जो है पाँच मीटर है, बी सी छः मीटर है और ए सी जो है पाँच मीटर है, ठीक है। तो हम तीनों तीनों को हम पेरीमीटर बराबर इसकी क्या होगी, A B plus B C plus A C, ठीक है। तीनों भुजाओं की जो लंबाई है उनको हम जोड़ देंगे। सिंपली ए बी की लंबाई कितनी है, पाँच मीटर है, बी सी की लंबाई कितनी है, छः मीटर है, और ए सी की लंबाई कितनी है, पाँच मीटर है, ठीक है। तो पाँच और छः ग्यारह, ग्यारह और पाँच कितने हो गए, सोलह मीटर, ठीक है। तो इसकी जो पेरीमीटर है वो आ गई, इस ट्राइंगल की जो पेरीमीटर आ गई वो 16 मीटर आ गई, ठीक है। तो इस तरह से कोई भी रेक्टेंगुलर फिगर होगी, अगर उसका आपको पेरीमीटर नापना है, मान लीजिए आपको आपका कोई पार्क है और आप उस रोज जो है रेक्टेंगुलर रेक्टेंगुलर शेप में आप उसके उसमें रनिंग करते हैं, ठीक है। तो आपको पता करना है कि आप रोज कितना दौड़ते हैं, ठीक है। तो आप उस उसकी पेरीमीटर सिंपल निकाल के उस जितने भी आप राउंड उसके लगाते हैं उस रेक्टेंगुलर प्लॉट पार्क के, आप उससे उसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो आप आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं कि आप आपने कितनी रनिंग करी वहाँ पे या कितनी आपने वॉकिंग करी। तो इस तरह से जो है हम देखते हैं कि जो पेरीमीटर निकालने की जो आवश्यकता होती है वो हमें कई जगह पर होती है, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि पेरीमीटर जो है वो आपको समझ में आ गया होगा। और पेरीमीटर जो है वो एक तरह से आउटर, एक बार फिर बता देता हूँ मैं कि पेरीमीटर जो है वो आउटर बाउंड्री होती है किसी भी जियोमेट्रिकल फिगर की, और टोटल लेंथ को जब हम जोड़ देते हैं आउटर बाउंड्री को तो पेरीमीटर की जो लेंथ होती है वो हमें टोटल मिल जाती है। आशा है कि पेरीमीटर के बारे में आपको इस Lecture-1 में समझ में आ गया होगा। और भी हम धीरे-धीरे जो है टॉपिक मैं जो है ये इस सीरीज़ में मेंसुरेशन वाले में ये बहुत बड़ा टॉपिक है मेंसुरेशन का, और कई सारी फिगर होती है, कई तरह की फिगर्स होती हैं, उनके बहुत सारे फॉर्मूलाज होते हैं। तो ये जो ऐसा टॉपिक है जो कई सारे इसमें लेक्चर्स होंगे और एक एक चीज़ मैं इसमें बताता हुआ आपको चलूँगा। तो जो नेक्स्ट वीडियोज़, जो अपकमिंग वीडियोज़ हैं उनमें बने रहिएगा। ये Lecture-1 था और आप, आपके जो कमेंट्स हैं, आपके जो सजेशंस हैं, हमेशा मैं जो है उनका वेलकम करता हूं। और आपको इस टॉपिक से रिलेटेड अगर कुछ भी डिस्कस करना है या आपको कोई डाउट है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो मिलते हैं इस टॉपिक के, इस टॉपिक के मेंसुरेशन के नेक्स्ट लेक्चर में। Thanks for watching, please subscribe our channel तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करना ना भूलें, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और अगर चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही साथ bell icon को भी दबा दीजिए। फ्री स्टडी मटेरियल के लिए आप हमारी website Entranciology.com पर भी विजिट कर सकते हैं। आप हमसे हमारे सोशल मीडिया पेजेस के थ्रू भी जुड़ सकते हैं, जिनका एड्रेस जो है स्क्रीन पर दिया हुआ है। तो दोस्तों मिलते हैं बहुत जल्दी एक और नए वीडियो में एक और अच्छे से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टडी करते रहिए Entranciology के साथ। मैं हूं Rajesh Bhargava, नमस्कार।